वर्दान कर्म किया है सादू महराज मुझे कुछ भी इसी चीजों की लालसा नहीं है मुझे आप आशिरवात दीजिए जिससे मैं अपना जीवन दूसरों की मदद करने में बिताओ मैं तुम्हें वर्दान देता हूँ कि तुम जीवन में बहुत खुश रहोगे और अगर तुम धूल को छो लोगे तो वह सोना बन जाएगी शांतनू ने अपना सिर जुकाया और साधू के पैर छुए साधू ने उसके सिर पर हाथ रख कर वर्दान दिया और संतोश के साथ अपनी प्राण त्याग दिये शांतनू ने एक छोटे से ठेले पर अपना व्यवसाश शुरू किया धीरे धीरे कारोबार बढ़ने लगा छोटी सी दुकान लेली कारोबार और बढ़ा अब उसकी गिंती शहर के रही स्लोगों में होने लगी शांतनू का मानना था कि ये सब साथो के वरधान का परणाम है क्योंकि उन्होंने जीवन में तब किया था कभी भी किसी को दुख नहीं पहुचाया और पूरी जीवन दूसरों की सेवा और भलाई में गुजारा तभी तो उनके शब्दों में शक्ती थी और उनका वरधान फली भूत हुआ ये बात उनके मुझ से बार-बार निकल जाती थी एक दिन उसके एक मित्र ने पूछा साथू में इतनी शक्ती थी तो वह स्वयम समर्द क्यों नहीं हो गए मैं साथू की शक्ती के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ मैं उनके वरधान की शक्ती के बारे में बात कर रहा हूँ चलो ठीक है मान लिया क्या तुम मुझे इसी प्रकार का वरधान दे सकते हो नहीं, मैंने अभी जीवन में ऐसा कुछ नहीं किया है जिससे मेरे वरधान में इतनी शक्ती हो तुम तो बस बार बार साधू के वरधान की बात करते रहते हो तुम्हारा नाम तो साधू का वरधान होना चाहिए था जो तुम ठीक समझो मैंने तुम्हें साधू का वरधान कहा बुरा नहीं लगा नहीं, क्योंकि मैं साधू के वर्दान के योग्य बनना चाहता हूँ ऐसा करते करते कई साल बीद गए शांतनु ने विदेश में भी व्यापार करना शुरू किया वो जहां भी व्यापार करता, उसे बहुत लाब होता एक बार उसके उसी मित्र ने कहा मैं जो भी व्यापार करता हूँ, मुझे तो लाब ही होता है तो अच्छा तो है, परिशानी की क्या बात है एक बार हानी का अनुभव करना चाहता हूँ हानी का अनुभव? मुझे कोई ऐसा व्यापार बताओ, जिसमें मुझे घाटा हो मित्र को लगा, उसे अपनी सफलता और दौलत पर घमंड हो कया है उसके मित्र ने सोचा, कि उसका अभीमान दूर करने के लिए क्यों न मैं उसे ऐसा धंदा बता दूं, कि उसका नुकसान ही हो जाए तो उसने शांतनु से कहा तुम भारत से खजूर खरीद कर जहाज में भर कर अफरिका के नकलिस्तान में बेज दो ये सही कहा तुमने नकलिस्तान खजूर का देश है वहां से व्यापारी खजूर भारत लाते हैं और यहां आट-दस कुना कीमत पर बेशते हैं अगर आप इसे भारत में खरीद कर नकलिस्तान में बेशते हैं तो इसमें साफ दोर पर घाटा होता है शांतनु ने निश्य किया कि वो भारत में खजूर खरीद कर खुद नकलिस्तान में ले जाएगा नुकसान को महसूस करने के लिए उसने भारत में खजूर खरीद लिया और उन्हें एक जाहज में लाद दिया और खुद नकलिस्तान पहुच गया नकलिस्तान में एक राजा का राज्य था शांतनु जाहज से उत्रा और वहाँ व्यापारियों से मिलने के लिए एक लंबे रितीले रास्ते पर जा रहा था शांतनु ने देखा कि सामने से एक राजा रूपी व्यक्ती पैदल सैनिकों के साथ आ रहा है उसने किसी से पूछा ये कौन है तो उन्होंने कहा कि ये एक राजा है राजा ने उसे सामने देखकर उसका परीचै पूछा आप कौन है? मैं भारत के महराश्ट के नागपूर प्रांत का एक व्यापारी हूँ यहां क्या करने आया हूँ? यहां व्यापार करने आया हूँ शांतनु ने देखा कि राजा के साथ सेकडो सैनिक है किन्तु उनके हाथों में तलवार, बंदूक, आधी के स्थान पर बड़ी बड़ी चलनी है वो हैरान था उसने विनम्रता पुर्वक राजा से पूछा आपके सैनिको के हाथों में इतनी चलनी क्यों है? बात यह है कि आध सुभा मैं समुद्र तट पर घूमने गया था तभी मेरी एक अंगुली की अंगुठी यहां से निकल कर गिर गई अब अंगुठी रेत में न जाने कहां गिरी इसलिए मैं इन जवानों को अपने साथ लेकर आया हूँ वे रेत में चान बीन करेंगे और उसमें मेरी अंगुठी को ढूंडेंगे अंगुठी बहुत महंगी होगी? नहीं, उससे बहुत अधिक कीमत वाली अंगिनत अंगुठी मेरे पास है पर वह अंगुठी एक साधू का आशिरवाद है मैं मानता हूँ कि मेरा राज इतनी मजबूत और सुखी उस साधू के आशिरवाद से है इसलिए मेरे मन में उस अंगुठी का मूल्य राज जिसे भी जादा है सेट, इस बार आप क्या माल लेकर आए हो? खजूर? खजूर? यह तो खजूर का ही देश है सेट यहाँ खजूर बेचने आए हो? किसने आपको इसी सला दी? जरूर भग कोई आपका दुश्मन होगा यहाँ खजूर को कौन खरी देगा? और तुम क्या कमाओगे? शांतनू ने कहा कि मुझे यही देखना है कि यहाँ लाब होता है यहाँ नी साधू के वर्दान से आज तक मैंने जो धन्दा किया उसमें मुझे लाब ही लाब हुआ तो अब मैं देखना चाहता हूँ कि उनके वर्दान यहाँ भी फलते हैं या नहीं? साधू का वर्दान? इसका क्या मतलब है? एक साधू जिसकी मैं सेवा करता था उन्होंने अपने प्राण त्याकते समय मुझे वर्दान दिया था कि तेरे हाथ में धूल भी सोना बन जाएगी ऐसा बोलते बोलते शांतनू नीचे जुका राजा के सामने मुठी खोलकर उंगलियों के बीच में से रेट नीचे गिराई तो शांतनू और राजा दोनों के आश्चरे का पार नहीं रहा उसके हाथ में एक हीरे जडित अंगूठी थी ये वही राजा की गुम हुई अंगूठी थी अंगूठी देखका राजा बहुत प्रसन्न हो गया फिर राजा ने उससे बोला वह भगवान आपकी लीला का पार नहीं आप सादू के वर्दान को सच्चा सावित करते हो राजा खुश हुआ शांतनू को गले लगाया और फिर कहा मांगो सेट आज तुम जो मांगोगे मैं तुम्हें दूँगा आप सो वर्ष तक जिवित रहो और प्रजा का अच्छी तरह से पालन करो प्रजा सुखी रहे और तुम्हें मो मांगे कीमत देता हूँ कहानी से शिक्षा मिलती है कि आपके पास किसी सादू या संद या फर माता पिता का वर्दान हो तो दुनिया की कोई थाकत कभी भी आपको पराजित नहीं होने देगी तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की एक कहानी उम्मीद है पेहत पसंद आई होगी तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे आने वाली कहानियों को सबसे पहले सुनने के लिए बेल आइकेन को ओन करना ना भूले हमारे इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अपना वेल्योबल सजेशन कमेंट करना ना भूले धन्यवाद